Hello Friends, मैं Jyoti Bhati सेहत और स्वास्थ्य चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं अपनी इस वीडियो में व्हिस्की से बना Anti Aging Mask लेकर आई हूँ। लेकिन फ्रेंड्स, इसके बारे में जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने मेरे सेहत और स्वास्थ्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन पर भी क्लिक करें मेरी हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आइए अब जानते हैं Anti Aging Mask बनाने के लिए हमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए। हमें चाहिए एक अंडा, एक चम्मच मिल्क पाउडर, हाफ चम्मच नींबू का रस और दो चम्मच व्हिस्की। सबसे पहले अंडे को फोड़कर उसे अच्छे से फेंट लें। अंडा फेंटने के बाद इसमें मिल्क पाउडर, नींबू का रस और व्हिस्की डालकर अच्छे से मिलाकर मास्क बना लें और इसे अपने फेस पर लगाकर सूखने के लिए छोड़ दें। सूखने के बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। आप इस मास्क को वीक में दो बार अप्लाई कर सकते हैं। अंडा हमारी स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। यह ओपन पोर्स को रिमूव करता है, स्किन को टाइट करके झुर्रियाँ दूर करता है, चेहरे के पिंपल्स और दाग धब्बे मिटाता है, स्किन को पोषण देकर उसे हेल्दी और यंग बनाता है। अंडे के पीले भाग में फैट्स और विटामिन बी होते हैं, जिससे स्किन को फैट्स और मॉइस्चराइजेशन इफेक्ट्स मिलते हैं। मिल्क पाउडर चेहरे के टेक्सचर को सुधारता है, साथ ही चेहरे पर निखार भी लाता है। मिल्क पाउडर क्लींजर के रूप में काम करता है। आ, मिल्क पाउडर में लैक्टिक एसिड स्किन को वाइट और ग्लोइंग युक्त बनाते हैं, कोलेजन प्रोडक्शन को बढ़ाता है और स्किन को हाइड्रेट रखता है। नींबू में ब्लीचिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है जो स्किन को फेयर करने में हेल्प करती है, साथ ही स्किन टैन ब्लैक स्पॉट्स को रिमूव करके स्किन को शाइनी और सॉफ्ट बनाती है। नींबू स्किन को लाइटन और ब्राइट करता है, साथ ही फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करता है, कोलेजन प्रोडक्शन को भी बूस्ट करता है। व्हिस्की चेहरे की झुर्रियाँ, रूखापन, दाग धब्बों को दूर करती है, चेहरे के ग्लो को बढ़ाती है, रंग निखारती है और स्किन को भी टाइट रखती है। तो फ्रेंड्स, ये था व्हिस्की से बना Anti Aging Mask. आपको वीडियो बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक व शेयर करें। Thanks for watching my video.